हे फ्रेंड्स, तो क्विक अपडेट में बात करते हैं kgf chapter 3 की आई हुई कुछ डिटेल जिसे फिल्म के प्रोड्यूसर्स की तरफ से रिवील किया गया है। तो उसमें एक नाम विजय किरगांदू का है, जिनकी तरफ से यही कहा गया है कि इस फिल्म का प्रोडक्शन इस साल के एंड यानी कि अक्टूबर तक शुरू हो सकता है, क्योंकि उनकी प्लानिंग इस फिल्म को साल 2024 तक रिलीज करने की है। जिस न्यूज को सुनकर फैंस इतने ज्यादा खुश हुए थे कि असल में उनकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा था, क्योंकि इसमें एक और न्यूज केजीएफ के इस पूरे यूनिवर्स को मार्वल की तरह सिनेमैटिक यूनिवर्स बनाने की है, यानी रॉकी भाई के अलावा कुछ और भी कैरेक्टर्स को ऐड करने की, जिसमें कहीं से उड़ती हुई रूमर प्रभास के कैरेक्टर की भी की गई है, यानी कि उनकी आने वाली फिल्म की, जिससे आप समझ जाओगे कि ये नाम सलार जैसी फिल्म का है। इसलिए फैंस बहुत ही ज्यादा खुश थे। लेकिन उनकी खुशी को ये नजर लगाने के लिए फिल्म के दूसरे प्रोड्यूसर सीधे अपने Twitter अकाउंट पर आ गए, जिनका नाम कार्तिक गावा है। तो उनकी तरफ से स्टेटमेंट बिल्कुल ही ये बात क्लियर कर देता है कि वो लोग फिलहाल तो बिल्कुल भी मूड में नहीं है इस फिल्म के चैप्टर 3 को जल्द ही शूट पर डालने के लिए, क्योंकि अगर ऐसा उनके अकॉर्डिंग होगा तो वो न्यूज बहुत ही आग की तरह फैलेगी, जिसकी अनाउंसमेंट बिल्कुल भी छोटी मोटी नहीं रहेगी। यानी जब इसका प्रोडक्शन शुरू होगा तब उसकी अपडेट दे दी जाएगी, लेकिन any time soon chapter 3 पर बिल्कुल भी काम नहीं किया जाएगा। यानी कि पूरी टीम को एक अच्छा खासा रेस्ट चाहिए ताकि वो लोग इस समय में इस फिल्म की कहानी को और भी ज्यादा बेहतर बना सके। क्योंकि आपको ये बात भी भूलनी नहीं चाहिए कि पहले इस फिल्म के दो ही पार्ट की अनाउंसमेंट की गई थी और बाद में प्लानिंग इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस नंबर को देखकर, जो कि पहले पार्ट के थे, तो तीसरे पार्ट की भी प्लानिंग की गई है। ऐसे में हो सकता है कि कहानी में बहुत सारे चेंजेस और जो ट्विस्ट एंड टर्न्स डाले जाते हैं उस पर ही काम चल रहा होगा स्टोरी के हिसाब से, जो अगर पूरी हो जाएगी तभी जाकर इस फिल्म के थर्ड पार्ट की बहुत ही जोरों शोरों से अनाउंसमेंट भी होगी, जिसका शोर आप तक के भी कान तक पहुंचेगा। बाकी मैं तो अपडेट देने के लिए बैठा ही हूँ, जिस बारे में आपकी राय मुझे कमेंट में चाहिए, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूँ अजीज, मिलूंगा आपसे जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.